नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study Best Education में आप सभी लोगों का स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। चलिए एक मोटिवेशनल थॉट्स के साथ 1 जून 2020 के टॉप Current Affairs के क्वेश्चंस एंड इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। किसी ने एक कमाल की बात कही है साथियों, मंजिल भी पाना चाहते हैं लेकिन चलने का जुनून नहीं, बैठे रहते हैं बस और कहते हैं चार दिन की ज़िंदगी उसमें भी दो पल का सुकून नहीं। चलिए साथियों, इस मोटिवेशनल थॉट्स के साथ आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, लॉकडाउन 4 को ख़त्म करके सरकार ने 1 जून के लिए जो गाइडलाइन जारी किया है उसका नाम क्या दिया गया है? तो इस गाइडलाइन का नाम दिया गया अनलॉक फर्स्ट, अनलॉक प्रथम। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, जनरली यह गाइडलाइन अनलॉक फर्स्ट गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। आपको बता दूं कि इसके तहत कंटेनमेंट जोन के बाहर छूट दी जाए, जहां भी पाबंदी होगी वहां पर कोई भी शख्स नियमों का उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अच्छा, इसमें कुछ, अ, फेज भी शामिल किए, जैसे पहले फेज में 8 जून के बाद से कुछ शर्तों, अ, मतलब कुछ शर्तें खुल जाएंगी, जैसे धार्मिक स्थल है, इबादत की जगहें हैं, होटल, रेस्टोरेंट, इन सभी चीज़ में छूट दी जाएगी। शॉपिंग मॉल से ये सभी ओपन हो जाएंगे। अच्छा, दूसरे फेज की बात करें तो जनरली जितने भी स्कूल्स हैं, कॉलेज हैं, तो वो जुलाई में, अ, मतलब उनके खोले जाने की फैसला गवर्नमेंट के द्वारा की जाएगी, इसे भी ध्यान रखेंगे। तीसरे फेज की बात करें तो जनरली इसमें ऐसे सर्विसेज को शामिल किया गया है तीसरे फेज में, जैसे इंटरनेशनल फ्लाइट्स है, मेट्रो रेल है, सिनेमा हॉल्स हैं, जिम, स्विमिंग पूल, तो इन लोग मतलब इनको ओपन करने का तीसरे फेज में गवर्नमेंट के द्वारा ओपन करने की बात की गई है। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में खेल मंत्रालय ने भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक अर्थात डायरेक्टर जनरल के रूप में संदीप प्रधान जी के कार्यकाल को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? तो भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक के रूप में संदीप प्रधान जी का कार्यकाल 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, आपको बता दूं जनरली जो ये भारतीय खेल प्राधिकरण है यानी कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये भारत की युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय का ही एक महत्वपूर्ण पार्ट है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी, ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, बात आई है खेल से रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो पर-, वर्तमान समय में युवा मामलों और खेल मंत्रालय स्वतंत्र प्रभार के मंत्री कौन हैं? ये किरण रिजिजू जी हैं। अच्छा, यहीं से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय खेल दिवस यानी कि नेशनल स्पोर्ट्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 29 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि उस हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद जी का जन्म हुआ था, ध्यान रखेंगे। चलिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाल ही में आए हिका चक्रवात ने किन राज्यों को प्रभावित किया है? तो हिका चक्रवात ने अभी हाल ही में गुजरात एवं महाराष्ट्र अर्थात उपर्युक्त दोनों राज्यों को प्रभावित किया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों, आप जानते ही हैं अभी हाल ही में, अ, अम्फान चक्रवात आया था, जिससे पश्चिम बंगाल को बहुत सारा नुकसान हुआ था और उड़ीसा को भी नुकसान हुआ था। अब ये हिका चक्रवात जो कि आया है गुजरात और महाराष्ट्र में, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, बात आई है महाराष्ट्र की, तो जनरली इसका गठन एक मई 1960 में किया गया था। और साथियों एक मई 1960 को गुजराती भाषा के आधार पर गुजरात को अलग कर दिया गया और मराठी भाषा के आधार पर मराठ को अलग किया गया। मराठ मतलब महाराष्ट्र को ध्यान रखेंगे। राजधानी मुंबई है। मुख्यमंत्री प्रेजेंट टाइम में शिवराज सिंह चौहान जी हैं, शिवसेना पार्टी से बिलोंग करते हैं। गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। अच्छा, गुजरात की बात करें तो राजधानी क्या है? गांधीनगर है। अब आपको पता होना चाहिए गांधीनगर से ही चुनाव लड़ते हैं कौन प्रेजेंट टाइम में जो गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री गुजरात के विजय रूपाणी जी हैं, जो कि बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। गवर्नर आचार्य देवव्रत जी हैं। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में डोप टेस्ट में फेल होने पर वर्ल्ड एथलेटिक्स डोपिंग निरोधक एजेंसी अर्थात वाडा ने धाविका किरणजीत कौर पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? धाविका किरणजीत कौर पर वर्ल्ड एथलेटिक्स डोपिंग निरोधक एजेंसी के द्वारा चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी फ्रेंड्स अब चार साल तक ये किसी भी गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी। फ्रेंड्स आपको बता दूं कि जनरली इनकी एज बत्तीस साल की है और इनको एक रतनजीत से टाटा स्टील कोलकाता का मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड्स का पुरस्कार भी दिया गया था, वो भी छीन लिया गया है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अच्छा, महत्वपूर्ण तथ्य की बात करें वाडा की, तो वाडा के प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष जो हैं वो सर क्रेग रीड जी हैं, मुख्यालय मॉन्ट्रियल जो कि कनाडा में है और इसकी स्थापना 10 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी, तो ध्यान रखेंगे साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में गोवा ने अपना स्थापना दिवस मनाया है, तो गोवा ने अपना स्थापना दिवस कब मनाया? तो ये 30 मई को मनाया। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों आपको बता दूं कि गोवा जनरली 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को मतलब इसे एक राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था, ध्यान रखेंगे। और आप जानते हैं कि जब भारत देश हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया, उसके चौदह साल बाद तक गोवा पर पुर्तगालियों का शासन रहा और बाद में 19 दिसंबर 1961 को गोवा को पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया। इस वजह से नौ उन्नीस दिसंबर को गोवा लिबरेशन डे भी मनाया जाता है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। जनरली अपना राज्य के रूप में स्थापना दिवस 30 मई को मनाता है, लेकिन गोवा लिबरेशन डे उन्नीस नवंबर क्या 19 दिसंबर को मनाता है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। और आपको बता दूं जो गोवा है वो जनरली एरिया की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है, लेकिन अगर जनसंख्या के हिसाब से बात करें तो चौथा सबसे छोटा राज्य है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में हिंदी पत्रकारिता दिवस कब मनाया गया? तो हिंदी पत्रकारिता दिवस जो है ये भी 30 मई को मनाया गया। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात ये आती है साथियों कि 30 मई को ही ये दिन क्यों सेलिब्रेट किया गया? क्योंकि आप जानते हैं कि हिंदी भाषा में उदंत मार्तंड के नाम से पहला समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था। कब? 30 मई 1826 को। इसलिए 30 मई को याद करते हुए हम ये पत्रकारिता दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, ध्यान ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों, बात आई है हिंदी की, तो आप ये बताइए कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस, तो इसको कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं। और साथियों आपको बता दूं कि जनरली जो ये उदंड मार्तंड समाचार पत्र था, इसके संपादक कौन थे? जुगल किशोर जी थे, और जो कि कलकत्ता से प्रकाशित किया गया था, और ये एक साप्ताहिक समाचार पत्र था। तो ध्यान रखेंगे, कुछ भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। अभी हाल ही में विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे कब सेलिब्रेट किया गया? तो विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस ये फ्रेंड्स 29 मई को सेलिब्रेट किया गया। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात ये आती है कि यह दिवस किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, तो जनरली फ्रेंड्स डब्ल्यू जी ओ यानी कि गेस्ट वर्ल्ड गैस्ट्रो क्या वर्ल्ड गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसे सेलिब्रेट किया जाता है। और इसका उद्देश्य जनरली मनाने का पाचन से संबंधित जितने भी रोग हैं या कोई भी विकार है तो उनकी रोकथाम है और उनके निदान, मैनेजमेंट एंड क्या उपचार के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों आपको बता दूं फर्स्ट टाइम इसे 2004 में सेलिब्रेट किया गया था, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अब बात है इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो अब तक मई माह के सभी इंपॉर्टेंट डे को हम सीक्वेंस डिस्कस कर लेते हैं। एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के रूप में मनाया गया, और और फ्रेंड्स एक मई को मैंने अभी डिस्कस किया गुजरात एवं महाराष्ट्र अपने स्थापना दिवस के रूप में मनाते हैं। दो मई को वर्ल्ड ट्यूना डे के रूप में मनाया गया। ट्यूना क्या है? एक प्रकार की मछली होती है। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया, जिसकी थीम थी journalism without fear or favour, इसको भी ध्यान रखेंगे। और 2020 में वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में भारत एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। पाँच मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया गया, जिसकी थीम थी save lives clean your hands. और पाँच मई के ही दिन विश्व अस्थमा दिवस के रूप में मनाया गया, जो कि मई के प्रथम मंगलवार को मनाया जाता है, और जिसकी थीम थी इनफ अस्थमा डेथ्स, ध्यान रखेंगे। पाँच मई के ही दिन मिडवाइफ के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया, तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे साथियों। अगर बात करूं सात मई की, तो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया, और आठ मई को फ्रेंड्स विश्व थैलीसीमिया दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। और आठ मई के ही दिन वर्ल्ड रेड क्रॉस डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया। नौ मई की बात करें तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में, और आपको बता दूं साथियों जनरली जो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस है ये वर्ष में दो बार सेलिब्रेट किया जाता है, तो एक तो नौ मई को सेलिब्रेट कर लिया गया और दूसरा दस अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाएगा, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। थीम थी बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड। ग्यारह मई को वर्ल्ड टेक्नोलॉजी डे के रूप में, सॉरी फिर नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया। बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाया गया। सोलह मई को अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट के रूप में सेलिब्रेट किया गया। सोलह मई को ही राष्ट्रीय डेंगू दिवस के रूप में मनाया गया। सत्रह मई को वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे के रूप में एवं सत्रह मई के ही दिन विश्व दूरसंचार दिवस के रूप में मनाया गया, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अट्ठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के रूप में, जिसकी थीम थी museums for equality diversity and inclusion के रूप में सेलिब्रेट किया गया।
20 मई को विश्व मधुमक्खी दिवस के रूप में मनाया गया और 20 मई के ही दिन विश्व माप विज्ञान दिवस के रूप में मनाया गया। अच्छा साथियों 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस, एंटी टेररिज्म डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया और 21 मई के ही दिन अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में मनाया गया। 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया गया, जिसकी थीम थी our solution are in nature. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पूछा जा सकता है आने वाले। 23 मई को विश्व कछुआ दिवस के रूप में मनाया गया। 25 मई को विश्व थायराइड दिवस के रूप में एवं 25 मई के ही दिन अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस के रूप में मनाया गया। और 29 मई को आपको बता दूँ अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट डे यानी कि इंटरनेशनल एवरेस्ट डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया। और 28 मई को विश्व भूख दिवस यानी कि वर्ल्ड हंगर डे के रूप में सेलिब्रेट किया गया। तो इतने इंपॉर्टेंट को ध्यान रखेंगे जो कि मई से रिलेटेड है, आने वाले एग्जाम से इससे एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत में किस देश का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि F D I foreign direct investment सबसे ज़्यादा रहा? तो सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स ये कब की बात की जा रही है? ये 2019-20 वित्तीय वर्ष की बात की जा रही है, ध्यान रखेंगे। तो भारत में सबसे ज़्यादा सिंगापुर ने निवेश किया 2019-20 वित्तीय वर्ष में, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करें साथियों राजधानी की सिंगापुर के, तो सिंगापुर सिटी है और करेंसी डॉलर है। प्रेसिडेंट प्रेजेंट टाइम में यहाँ के हलीमा याकूब जी हैं, तो ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अभी हाल ही में सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों में कौन शीर्ष स्थान पर हैं? तो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों में रोजर फेडरर शीर्ष स्थान पर हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों आपको बता दूं इस सूची में जनरली रोजर फेडरर पहले स्थान पर हैं और ये टेनिस खेलते हैं और ये स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं, तो ध्यान रखेंगे। क्रिस्टियानो रोनाल्डो दूसरे स्थान पर हैं जो कि फुटबॉल खेलते हैं और ये पुर्तगाल देश की ओर से फुटबॉल खेलते हैं, तो इसे ध्यान रखेंगे। अच्छा, इसी में बात करें लियोनेल मेसी जी की, तो इन-, इनको तीसरा स्थान दिया गया है, ये भी फुटबॉल खेलते हैं, कहाँ से? अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं, ध्यान रखेंगे। और इस रिपोर्ट को किसके द्वारा प्रकाशित की गई? तो फोर्ब्स के द्वारा प्रकाशित की गई, ध्यान रखेंगे। अच्छा साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फोर्ब्स द्वारा जारी खिलाड़ियों की सूची में टॉप 100 में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो टॉप 100 में शामिल होने वाले विराट कोहली भारत की ओर से एकमात्र खिलाड़ी हैं, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ध्यान रखेंगे। चलिए साथियों दो मिनट में हम कल की क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेते हैं। किस राज्य की सरकार ने कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना की शुरुआत की? मध्य प्रदेश की सरकार ने। नेक्स्ट, आईएनएस कलिंग में मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ की आधारशिला रखी गई है, तो आईएनएस कलिंग किस राज्य में है? ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें। किस देश ने ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी की है? रसिया ने की है। नेक्स्ट, कहाँ की सरकार ने प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है? तो मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के शुभारंभ उत्तराखंड ने किया है। नेक्स्ट, किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन से सारे संबंध तोड़ लिए हैं और इसे चीन का कठपुतली बताया है? तो यूएसए ने। नेक्स्ट, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों को कोविड नाइन्टीन के चलते अनिश्चित काल तक के लिए स्थगित कर दिया गया है, तो ये आयोजन किस राज्य में होना था? तो जनरली इसका आयोजन गोवा में होना था। नेक्स्ट, किस राज्य ने 800 किलोमीटर सड़क को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने का ऐलान किया है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट, 29 मई को किस पूर्व प्रधानमंत्री की पुण्यतिथि सेलिब्रेट की जाती है? तो ये चौधरी चरण सिंह जी की, और इनका जन्म जो 23 दिसंबर को हुआ था, तो उस दिन मतलब किसान दिवस के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, विश्व तंबाकू निषेध दिवस यानी वर्ल्ड नो टोबैको डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये 31 मई को मनाया गया, ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स, कल क्विज के रूप में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 22 मई को मनाया जाता है, ध्यान रखेंगे। चलिए टुडे क्विज, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इसके बारे में अगर आपको डिटेल में पता हो तो उसको भी जरूर लिखें। जल शक्ति मंत्री प्रेजेंट टाइम में कौन है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आशा करता हूँ इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर दें और अपने सुझाव ज़रूर बताएं, ताकि आपके अपने फैमिली मतलब अपने फैमिली में यानी अपने फैमिली चैनल में कुछ इम्प्रूव और किया जा सके। तो साथियों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि Daily Current Affairs की नोटिफिकेशन आपको समय के अनुसार मिल जाया करे। और इस वीडियो की pdf आप, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्राप्त कर सकते हैं, जहां मैंने इसका link दे दिया। सभी pdf को download करने के लिए आप फ्रेंड्स टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।